दोस्तो राजस्तान सरकार ने महलाओं के लिए ग्रेट थर्ड टीचर भरती में 50% आरक्षन देने का एलान क्या किया इस पैसले का अप्रदेश भर में विरोध शुरू हो चुका है इसे यूवा बेरोजगार के हक पर कुठरा गाज बताया जा रहा है साथ ही कहा जा रहा है कि इससे यूवा पुरुष बेरोजगार जो है उनके साथ अंड्याएं होगा पहले से ही बेरोजगारी की मार जहेल रहे पुरुष बेरोजगार इससे और जादा प्रभावित होंगे इसको लेकर गुरुवार को जहपुर के शहीद समारक पर बड़ी संख्या में यूवा प्रदर्शन करने पहुँचे जिन्हें पुलिस टीम ने शहीद समारक में ही बंद कर दिया इसके बाद प्रदर्शनकारियों की पुलिस से बहस हो गई पुलिस ने राजस्थान यूवा शक्ती एकिकरत महासंग के प्रदिश अद्यक्ष मनोज मीना को हिरासत में ले लिया है प्रदर्शनकारीयों का कहना है कि राजस्थान की बजनला सरकार लोग सवाचुनाओं में सिर्फ 11 सीट जीत कर आई है अगर इस बिल को राजस्थान में लागू किया गया तो वो आने वाले विदान सवाचुनाओं में 200 में सिर्फ 11 सीट बीजिपी को मिलेगी यह बिल पुरुष विरोधी है अगर सरकार ने इस फैसले को वापस नहीं लिया तो हम इसका पुर्दोर विरोध करेंगे क्योंकि यह पुरुष विरोधी फैसला है इसे किसी भी कीमत परबरदाश नहीं किया जाएगा राजस्थान में पहले से ही महिलाओं को ग्रेट 3 टीचर भरती में 30% आरक्षन दिया जा रहा था इसे बड़ाकर बेवज़ सरकार 50% पर ले गई है इससे पुरुष अभ्यरती के सेलेक्शन किसम भावना कम हो रही है ऐसे में सरकार को इस नियम पर पुनर विचार कर संचोधन करना चाहिए उन्होंने कहा कि अगर फिर भी सरकार इस नियम को लागू करना चाहती है बजनलाल शर्मा को पहले इसे अपने मंत्री मंदल में लागू करना चाहिए जहाँ पर सिर्फ दो महिलाओं को ही जगधी कही है इसके बाद सभी प्रिशासनिक पदों पर इस नियम को लागू किया जाए फिर उसके बाद ग्रेट थर्ड टीचर में इस पॉलिसी को लाया जाए अगर ऐसा नहीं किया गया तो हम सडक पर उतर कर इसका विरूट करेंगे प्रदेशनकारियों को रोकने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस के जबान तैनात किये गए है साथ ही मौके पर वाटर गन भी मंगवाई गई है वहीं दूसरी तरफ प्रदेशनकारी पैदल मार्च निकालने की तैयारी कर रहे है दरसल सीएम ने राजस्तान पंचायती राज अधिनियम में संशोधन के प्रस्ताव को मंसूर दे दी है इसमें ग्रेट थर्ड सिक्षक बरती में महिलाओं के लिए आरक्षन 30 से बढ़ा कर 50 प्रतिशत कर दिया गया है इस पैसले से महिलाओं को रोजगार के अधिक अफसर मिलने के संभावना है साथ ही सरकार का कहना है कि वे आत्मे निरबर होकर सशक्त बन सकेंगे तो दोस्तों खास मुद्दे की बात और उन लोगों के काम की बात जो बनना चाहते हैं शोशल मीडिया यानि यूट्यूब और इस्टाग्राम पर एक बड़ा इंफ्लॉइंसर और महीने के हजारों लाखों कमाना चाहते हैं आपके लिए बेबाग राजस्तान एसके क्रियेटर्स के साथ में लेकर वो चीज़ आए हैं सब कुछ सिखाएंगे दो महीने की ये मास्टर क्लास है हर अफ़ते पांच क्लास होंगी आप बन सकते हैं जीरो से हीरो हर वो टेक्निकल लोलेज जिसके बूते पर आप अपना चैनल ग्रो कर सकते हैं और लाखों कमा सकते हैं तो देर की इस बात की नीचे लिखे नंबर पर कॉंटेक करो और अपनी सीट बुक करवालो क्योंकि बहुत सिमित सीटे हैं बागी फीज कितनी हैं आपको और क्या-क्या ज़रूरी जानकारी चाहिए वो सब कुछ आप इस नंबर पर पूछ सकते हो R&T Group of Colleges यहां आपको मिलता है World Class Infrastructure in India Well Equipped Science Laboratories, Agriculture की Unique Seed Lab भी Digital Library, Computer Lab with AI Technology Digital Boards सभी जात्रों के लिए Online Students के लिए Podcast Room भी अविलेबल है चितोरगर जिले और MLSU Udaipur का एक मात्र Accredited College Courses हैं चिनमें BCA, BCOM, BSC, Bio, Maths, Agriculture BA, BABA, BSCBAT, BSTC, MA, MSC, MCOM बड़े और खुले ground sports के लिए जहां होती है sports activities Training Personality Development, Student Development Activities Seminar और Conference Facility भी NCC Activities ताकि NCC Cadets के रूप में आप भविश्य समार सके देश की सेवा कर सके यह विजन है R&T और विविकानन Group of Colleges की चेयर परसन डॉक्टर वसीन खान का तो आज ही चोईन करें R&T और विविकानन Group of Colleges जूबाश स्सक्ड़ब्न Met Us कर दोबाश़् आका में करें है जूबाश्बाब देश्य जूफिकान थ 240डव één 17